आपका यूनिक समाचार में स्वागत है बिहार में पिछले 24 गंटे में चमकी बुखार के 75 नए केस सामने आये हैं अब तक 110 बच्चों की मौद हो चुकी है बिहार के मुझफरपुर में बच्चों की मौद कहा कड़ा 110 तक पहुँच चुका है पिछले 24 गंटे के अंदर मेडिकल कालेज में 75 नए मरीज भरती हुए है 400 बच्चों का इलाज चल रहा है जिसमें कई की हालत गंभीर बताई जा रही है लेकिन अभी तक न तो सरकार न डाक्टर ये तय कर पाए हैं कि ये बिमारी कौन सी है मुझफर पूर और रासपस के इलाकों में इसे चमकी बुखार कहा जा रहा है लेकिन सरकारों को सायद फुर्शती नहीं है कि बिमारी की असली वजह और इलाज धूढ़ा जाए मौत की सुरुवात के करीब 20 दिन बाद मंगलवार सुभश चुबा मुख्यमंत्रे नितीश कुमार मुझपर पूर के SK-MCH अस्पताल पहुँचे नितीश के पहुँचने के बाद बच्चों के माबाप को उमीद थी कि उनके नो निहालों के साथ हवा में तीर की तरह हो रहे इलाज का कुछ इलाज होगा दवाएं मिलेंगी अस्पताल की सेहत सुधरेगी लेकिन CM साहब की परदेदारी देखकर लोगों के सब्र का बाद तूट गया लोग नारे लगाते रहे और नितीश अस्पताल प्रसासन की पीट थप थपा कर आराम से निकल लिए चमकी वुखार से हो रही मोतों का मामला सुप्रिम कोट तक पहुँच गया है दो वकीलों ने जनहीत याज का दायर कर मांग की है कि बीमारी से प्रभावित इलाकों में केंदर और विहार सरकार को 500 ICU बनाने का आदेश दिया जाए प्रभावित इलाकों में मेटकल एक्सपर्ट्स टीम भेजने के निर्देश दिये जाए और 100 मोबाईल ICU मुझफर पूर भेजे जाए इसके साथ ही मेटकल बोर्ड का गठन किया जाए इस बीच चमकी बुखार के कारण लगातार बढ़ रही मोतों की तादात को देखते हुए राष्ट्री मानवादिकार आयोग NHRC ने सोमवार को केंद्री स्वास्त मंत्राले और विहार सरकार से रिपोर्ट दाखिल करने को लेकर नोटिस जारी किया है ऐसी रिपोर्ट्स हैं कि मुझाफरपूर के अलावा राज्य के कुछ अन्य जिले भी इससे प्रभावित हुए है आयोग ने इसे लेकर रिपोर्ट मांगी है साथ ही यह अभी पूछा कि अस्पताल में भरती बच्चों को किस तरह का इलाज दिया जा रहा है और पीडित परिवारों को राज्य सरकार किस तरह की सायता उपलब्द कराई गई है आयोग ने स्वात मंत्राले और बिहार सरकार से चार हपतों में जबाब देने को कहा है धन्य बाद अब बने रही है हमारे साथ हम फिर आज ही रहेंगे इसके बड़े अपडेट को लेकर तब तक के लिए दिजिए इजाज़त नमस्कार